Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। दोस्तों केमिस्ट्री का अपना एक नया चैप्टर और last chapter carbon and its compound शुरू होने जा रहा है। अब देखो एक्चुअली में जो आपकी एनसीईआरटी में दिया हुआ है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, उसी में आप लोगों का बहुत सारा पार्ट दिया हुआ है कार्बन के बारे में, फिर आईयूपीएसी नेम आप लोगों के दिए गए हैं और उसके बाद में इवन सोप, डिटर्जेंट सब आप लोगों का एक ही में दिया गया है। लेकिन हम क्या करेंगे, प्लीज ध्यान से आप लोग समझेंगे। इस क्लास में हम लोग कार्बन एंड इट्स कंपाउंड के बारे में समझेंगे। हम लोग जो आईयूपीएसी नेम वाला पार्ट है जो एनसीईआरटी में इसी में दिया गया है, हम लोग उसको एक अलग चैप्टर में पढ़ेंगे जिसका नाम है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है, यानी कार्बनिक रसायन। और इसके बाद में जो लास्ट चैप्टर होगा केमिस्ट्री का वो जाएगा केमिस्ट्री इन डेली लाइफ। हमारे दैनिक जीवन में केमिस्ट्री कहां कहां यूज होती है। दोस्तों आप लोग रोज साबुन से नहाते हो, साबुन में क्या केमिस्ट्री होती है, डिटर्जेंट में क्या केमिस्ट्री होती है, आप लोगों को पता है। दिन भर आप लोग देखते हो कांच के टुकड़े, तो कांच कैसे बनता है, सीमेंट वगैरह, तो वो अपना लास्ट चैप्टर हो जाएगा। समझ में आ गई बात को? गुड इवनिंग आप सभी को। चलिए तो क्लास लाइव हो चुकी है। गुड इवनिंग आप सभी को। चलिए स्टार्ट करते हैं कार्बन एंड इट्स कंपाउंड। दोस्तों हमारे पास में बहुत सारे तत्व हैं, कौन कौन से हैं? Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, बहुत सारे तत्व हैं। लेकिन आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि क्यों सर इस तत्व के बारे में और जितने भी इसके कंपाउंड है, यौगिक है, उसके बारे में हम लोग अलग से क्यों पढ़ रहे हैं। आइए मैं आपको बताता हूं। दोस्तों आप लोग मुझे कोई पांच कंपाउंड यानी पांच यौगिक के एग्जांपल बताइए। आप बोलेंगे कार्बन डाइऑक्साइड, इस यौगिक किसको बोलते हैं? कंपाउंड, जिसमें कम से कम दो प्रकार के तत्व होते हैं। देखो इसमें कार्बन भी ऑक्सीजन भी। मैंने बोला कोई दूसरा एग्जांपल बताइए, सर अमोनिया NH3, और बताओ सर कार्बन मोनोऑक्साइड, और बताओ सर मीथेन, है ना, और बताओ आप लोग। तो जितने भी आप लोग कंपाउंड यानी यौगिक के उदाहरण बताओगे, जैसे मान लो मैंने यहां पर चार लिखे, रैंडमली सोचे, देखो उसमें से तीन में क्या आ रहा है, कार्बन आ रहा है, एक ऐसा है जिसमें कार्बन नहीं आ रहा। तो दोस्तों एक्चुअली में कार्बन सबसे ज्यादा कंपाउंड, सबसे ज्यादा यौगिक बनाता है, इसीलिए दोस्तों कार्बन विशेष है। तो हम लोग इस कार्बन के बारे में और इसके यौगिक के बारे में अध्ययन करने जा रहे हैं। समझ में आ गई बात को? बहुत बढ़िया। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कार्बन के बारे में, है ना। कार्बन के बारे में हम लोग पूरा स्टडी करेंगे, फिर हम लोग देखेंगे कार्बन सबसे ज्यादा बॉन्ड क्यों बनाता है। देखो दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों से जो कार्बन के बारे में ध्यान रखनी है, जैसे हमारी ये पीरियोडिक टेबल है, ये क्या है, आवर्त सारणी है। अगर मैं आप लोगों से पूछूं इसमें आप लोगों को कार्बन कहां पर मिलेगा, सर क्या ये लाइव क्लास रिकॉर्डेड में मिल जाएगी ना? हाँ दोस्तों, जो जो क्लास आपकी होती जा रही है वो रिकॉर्डेड में मिल जाएगी। मैं तो आप लोगों को बोलूंगा रिकॉर्डेड पढ़ो, शानदार। आप लोगों का दिन में दो क्लास देखो, तीन देखो, आप लोगों के ऊपर है। चलिए, है ना, आपके हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। प्लीज देखो यहां पर समझो, फालतू के क्वेश्चन पूछते हो सर मैं रिकॉर्डेड देख लूं या लाइव देखूं, आपकी जो इच्छा वो देखो। इधर देखो, देखो सबसे पहली बात करती है सर कार्बन की लोकेशन बताइए। तो आपको पता है जो वर्टिकल लाइंस होती है उसको ग्रुप बोलते हैं। टोटल 18 ग्रुप होते हैं, तो ये 18वां ग्रुप हो गया, ये सत्तार सत्रहवां हो गया, सोलहवां हो गया, पंद्रहवां हो गया, चौदहवां हो गया। तो अगर आप लोगों से पूछे कौन से वर्ग में मिलेगा, तो सर ये आप लोगों को मिलेगा चौदहवें ग्रुप में, यानी चौदहवें वर्ग में। चलो सर समझ में आ गया। बात करी जाए कौन से आवर्त में मिलेगा, ये पहला आवर्त, ये दूसरा आवर्त। तो देखो पीरियड नंबर टू यानी आवर्त संख्या दो में ये आप लोगों को कार्बन मिल रहा है। तो कार्बन कौन से पीरियड में मिलेगा, दूसरे पीरियड यानी दूसरे आवर्त में। कौन से ग्रुप में मिलेगा, चौदहवें ग्रुप में आप लोगों को मिलेगा। आप लोगों को पता है दोस्तों, इसको आप लोग बोलते हैं एस ब्लॉक, और ये तेरह से अट्ठारह वाला ये जो होता है ये कौन सा होता है, पी ब्लॉक। तो अगर आप लोगों से इसकी लोकेशन पूछे कौन से ब्लॉक में मिलता है, तो आप लोग बोलेंगे सर पी ब्लॉक में मिलता है। दोस्तों कार्बन का परमाणु क्रमांक आप लोगों से पूछे तो क्या बोलेंगे, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon. Sir इसका परमाणु क्रमांक क्या होता है, छह होता है। दोस्तों परमाणु क्रमांक आपको क्या बताता है, प्रोटॉन की संख्या। तो अगर मैं बात करूं कार्बन के एक एटम में परमाणु में प्रोटॉन कितने होंगे, आप लोग बोलोगे छह। और दोस्तों कोई ऊपर आवेश है क्या, नहीं, तो जितने प्रोटॉन होंगे उतने इलेक्ट्रॉन होंगे, तो प्रोटॉन छह तो इलेक्ट्रॉन भी छह। अब होता क्या है, किसी भी एटम परमाणु में बीच में तो होता है न्यूक्लियस, नाभिक, इसके चारों ओर कक्षा होती है जिसमें इलेक्ट्रॉन होता है। तो इसके चारों ओर जो कक्षाएं होगी इसमें इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, दो रह सकते हैं, तो ये दो बचे कितने, चार। चार को आप लोग अगली कक्षा में सेट कर दीजिए। तो अगर मैं पूछूं कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बताओ, तो बताओ क्या होगा, तो पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन। दोस्तों हर कोई चाहता है कि उसके बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन हो, क्या इसके बाह्यतम कोश, सॉरी बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन हो, तो क्या इसके बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन है क्या, है क्या?
नहीं सर। तो क्या ये स्टेबल है क्या? नहीं सर। तो क्या बनाया करेगा? ये बॉन्ड बनाएगा। क्या करेगा? ये बॉन्ड बनाएगा। ठीक है दोस्तों, क्लियर है क्या? समझ में आ गई बात को? आपको कुछ नहीं पढ़ना, ये पढ़ना है केवल। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो आप लोगों ने देखा कि कार्बन के बारे में कुछ आपने जानकारी प्राप्त करी, इसकी लोकेशन क्या है, इसका परमाणु क्रमांक क्या है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है। दोस्तों दूसरी चीज मैं आप लोगों से पूछना चाह रहा हूं कि कार्बन और इंपॉर्टेंट क्यों है। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, कार्बन आप लोगों को सभी जगह मिलेगा ऑलमोस्ट, है ना सर? सभी जगह कैसे? जितनी भी जीवित जितनी भी जीवित संरचना है ना, मतलब जितने भी लिविंग है, चाहे वो मैं हूं, आप हो, शेर हो, बिल्ली हो, कुत्ता हो, है ना, हम लोग बात करें प्लांट की बात करें, वो सारे के सारे कार्बन पे आधारित है। मतलब उन सभी में कार्बन मिलता है, पहले इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है। दूसरी मैं आप लोगों को एक चीज बताऊं क्या, कि जैसे मान लो ये हमारी पृथ्वी है, अर्थ है, तो ये अर्थ में जब खुदाई करोगे, जो अर्थ का क्रस्ट है ना, जिसे आप लोग भू पर्पटी भी बोलते हैं दोस्तों, इसमें आप लोगों को क्या-क्या मिलेंगे? जैसे एल्यूमिनियम के ऑक्साइड मिलेंगे आप लोगों को दोस्तों, कैल्शियम कार्बोनेट मिलेगा, बहुत अलग-अलग प्रकार की चीजें आप लोगों को मिलती है। तो अगर आप लोगों से एग्जाम में पूछा जाता है कि अगर हम लोग बात करें पृथ्वी के क्रस्ट पे, भू की पर्पटी में सबसे ज्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है, तो प्लीज आप लोग ये ना बोले हाँ कालंदी जी हो जाएगा। एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए किस बुक को ले दोस्तों, कुछ मत ले, बस जो नोट्स पढ़ा रहा हूं वो आप लोग करिए और बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाइए, कुछ भी ना ले। क्लियर है क्या सर? आज मेरी पहली क्लास है, ओके, अच्छी बात है आपकी, वेलकम है। तो जिस सीक्वेंस में आपको कोर्स दिया हुआ है वो आप लोग देखिए दोस्तों। तो आप लोगों को लगता होगा कि अभी यार कार्बन के बारे में पढ़ा है, अगर कोई पूछे आपको कि इस पृथ्वी की जो भूपर्पटी है, क्रस्ट है, इसमें सबसे ज्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है, गलती से कार्बन मत बता देना दोस्तों, कार्बन का दूर दूर तक कोई नाम नहीं है, ठीक है। सबसे ज्यादा आप लोगों का पाया जाता है ऑक्सीजन। क्यों क्यों पाया जाता है ऑक्सीजन, ये भी सुन लो। क्योंकि दोस्तों जितने भी आप लोगों के तत्व होते हैं, जैसे मान लो एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, है ना, आयरन, सबके ऑक्साइड मिलते हैं। जैसे भाई कैल्शियम के ऑक्साइड मिल रहा है, सोडियम का ऑक्साइड, मैग्नीशियम का ऑक्साइड, सिलिकॉन डाइऑक्साइड, तो सब में ऑक्सीजन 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 सब में आ रही है। तो सबसे ज्यादा आप लोगों का कौन सा तत्व पाया जाता है? ऑक्सीजन। इसके बाद में दोस्तों सिलिकॉन, इसके बाद में एल्यूमिनियम, चौथे नंबर पे पाया जाता है आयरन। अब एक चीज आप लोगों से ध्यान रखना, अगर आप लोगों से पूछ, पूछ लिया जाए, सर आपके जैसा कंटेंट आज तक नहीं पढ़ा, thank you, okay Manish ji बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोगों से पूछा जाए सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, तो आपका आंसर क्या होगा? ऑक्सीजन होगा।
अगर आप लोगों से पूछा जाए सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु कौन सा है अर्थ के क्रस्ट में, तो ऑक्सीजन आंसर मत दीजिएगा क्योंकि ऑक्सीजन आपका नॉन मेटल है, अधातु है। तो सर सिलिकॉन आंसर दे दूं क्या? सिलिकॉन भी मत दीजिएगा क्योंकि ये एक मेटलॉइड है, उपधातु है। तो सर एल्यूमिनियम दे दूं क्या? बिल्कुल। तो अगर आप लोगों से सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला धातु आप लोगों से पूछे तो एल्यूमिनियम, दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला धातु पूछे तो आयरन हो जाएगा। क्या ये आप लोगों को सारी चीजें समझ में आ गई है? क्लियर है? चलो आगे। अब देखो, मैं जैसा कि आप लोगों को बता रहा हूं कि जैसे ये हमारी पृथ्वी है दोस्तों, इस पृथ्वी में अर्थ के क्रस्ट की अगर हम लोग बात करें तो जैसे ऑक्सीजन कितना पाया जा रहा है 46.6, तो सर कार्बन कितना पाया जाता है? मात्र और मात्र 0.02%। समझ में आ गई बात को? इवन हम लोग बात करेंगे इस अर्थ पृथ्वी के चारों ओर जो वायु है उसमें कौन सी गैस पाई जाती है जिसमें कार्बन होती है? कार्बन डाइऑक्साइड। तो वो वाली गैस भी दोस्तों बहुत ज्यादा नहीं है, कितनी है? केवल और केवल जीरो दशमलव जीरो थ्री प्रतिशत है ना। तो प्लीज ये आप लोग चीज ध्यान रखिएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। आ जाओ दोस्तों, अब बात करते हैं कार्बन की कुछ प्रॉपर्टीज, कार्बन के कुछ गुण की हम लोग बात करते हैं। सर ये क्या लिखा हुआ है, कुछ समझ में नहीं आ रहा, कोई बात नहीं है, आइए दोस्तों मैं आप लोगों को बताता हूं, ठीक है ठीक है। दोस्तों मुझे एक चीज बताइए, आ, क्या आप लोग जानते हैं आयनिक कंपाउंड यानी आयनिक यौगिक किसको बोलते हैं? जल्दी से बताइए कौन-कौन जानता है आयनिक कंपाउंड, आयनिक यौगिक किसको बोलते हैं? बताओ, कौन जानता है बताओ। अरे दोस्तों हमने केमिकल बॉन्डिंग रासायनिक बंधन में पढ़ा है ना, अगर किन्होंने अभी तक वो क्लास नहीं देखी है तो क्यों नहीं देखी है भैया? कोई बात नहीं, मैं आपको बताता हूं, भूल भी गए हो तो। दोस्तों आयनिक, ठीक है, यौगिक किसको बोलते हो? ऐसा यौगिक, ऐसा कंपाउंड जिसमें आयनिक बंध होता है। और आयनिक बंध कौन सा होता है? जो मेटल और नॉन मेटल के बीच में बनता है। जैसे मान लो सोडियम क्लोराइड में सोडियम मेटल है, क्लोरीन नॉन मेटल है, यानी इसके बीच का जो बॉन्ड होगा वो आयनिक बॉन्ड होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। और आयनिक बंध कैसे बनता है? इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर से। एक इलेक्ट्रॉन देगा, एक इलेक्ट्रॉन लेगा, तो मेटल तो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, तो जब भी कोई इलेक्ट्रॉन को त्यागता है, डोनेट करता है, उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, तो सोडियम पे पॉजिटिव चार्ज, जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है उस पर नेगेटिव चार्ज आएगा। और दोस्तों पॉजिटिव और नेगेटिव आपस में एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, तो ये जो बॉन्ड बनेगा ना, इसे ही हम लोग आयनिक बॉन्ड बोलते हैं। इसको हम लोग बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं केमिकल बॉन्डिंग में, ठीक है। तो दोस्तों पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में बहुत ज्यादा आकर्षण होता है, तो आप लोगों को पता है आयनिक बंध काफी आप लोगों के स्ट्रांग होता है।
तो उनको तोड़ने के लिए आपको ज्यादा एनर्जी चाहिए। तो जितने भी आप लोगों के आयनिक यौगिक है ना, आयनिक कंपाउंड है, उनके बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट क्या होते हैं, काफी। अरे हाँ कालंदी जी डिलीट हो जाएगा, एक ही क्वेश्चन को दस बार क्यों पूछ रहे हो, एक साल के बाद में आप लोग नहीं देख पाओगे, एक साल की वैलिडिटी है। और एक साल तुम्हें शर्म आनी चाहिए, साइंस का कोर्स जो है भैया तीन महीने में कंप्लीट कर लो ना, चार महीने में कंप्लीट कर लो ना, रिवीजन करो। तो जिंदगी भर चाहिए क्या, जिंदगी भर दस साल बाद लोगे क्या सिलेक्शन? सर वैलिडिटी एक साल की है क्या? क्यों दस साल की करानी है क्या, दस साल तक दोगे क्या परीक्षा? हर चीज का एक कारण होता है। एक साल की वैलिडिटी आप अपने तीन महीने में पूरा कर ले, चार महीने में पूरा कर ले, जिसे रिवीजन करे। जिंदगी भर बार बार देखोगे क्या? एक बार अच्छे से पढ़ लो, जीवन में कभी वापस पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आप लोगों को ये पूरी वो दे रहा हूं मैं, ठीक है। देखो तो दोस्तों होते क्या है, प्लीज आप लोग मेरी बात को ध्यान समझिएगा। कार्बन जो होता है ना, एक्चुअली में वो आयनिक यौगिक नहीं बनाता। क्यों नहीं बनाता? क्योंकि कार्बन ना ही इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर सकता है ना ही त्याग सकता है, मतलब कार्बन आयन बनेगा ही नहीं। आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि सर कार्बन आयन क्यों नहीं बनाता? आप पहले, पहले मुझे बताओ, जैसे कार्बन की बात करें, इसका परमाणु क्रमांक छह है, पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन। सर पहले तो आप इस डाउट क्यों सर ये चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेगा तो उसके बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा ना, स्टेबल हो जाएगा ना। और जब कोई इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो उस पर कैसे चार्ज आता है, नेगेटिव चार्ज। तो सर, सर इस, ये नेगेटिव चार्ज आ तो जाएगा इसके ऊपर, और जब किसी पे आवेश होता है इसको क्या बोलते हैं, आयन। तो सर ये आयन बना तो पा रहा है ना, नहीं बना पा रहा। ये NCERT में ये सारी चीजें लिखी गई है कि क्यों नहीं बना पा रहा है। ये, ये चार इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके बना सकता है, लेकिन, लेकिन ये लेकिन क्या है, ये NCERT की दो लाइनें इस पे क्वेश्चन पूछे हैं ग्रुप डी 2022 में। देखो मेरी बात को आप लोग समझो, समझो मेरी बात को। आप बोल रहे हो कि सर ये कार्बन का एटम का बीच का न्यूक्लियस नाभिक, पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन। सर चार इलेक्ट्रॉन और भेज दो ना इसको। है, वो हाँ, मतलब है, हाँ, कैसे? देखो आपने बोला कि सर देखो अंदर छह प्रोटॉन है, अभी है छह इलेक्ट्रॉन। आपको पता है प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन आपस में एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, आकर्षित कर रहे हैं, तो बढ़िया आराम से बंधे हुए हैं। अगर आप लोग चार इलेक्ट्रॉन और लेकर आओगे तो बेचारे छह प्रोटॉन कहां से उस दस इलेक्ट्रॉन को बांध के रखेंगे, उनमें इतनी हिम्मत ही नहीं होगी, इतनी शक्ति नहीं है कि उतने लोग इतने इलेक्ट्रॉन्स को आकर्षित करके रखे। तो इसलिए जो सी माइनस फोर नहीं बन सकता, नहीं बन सकता। अब आप लोग बोलोगे सर एक और तरीका बताऊं, मैंने बोला बताओ। सर पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में चार है ना, तो चार इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर दो ना, जिससे इसकी पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन बच जाएंगे और पहली कक्षा की कैपेसिटी दो इलेक्ट्रॉन की है।
तो सर ये स्टेबल हो जाएगा। मैंने बोला दोस्तों जब आप एक इलेक्ट्रॉन को निकालने जा रहे हो ना, उसको प्रोटॉन पकड़ के बैठा हुआ है, तो एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए आपको एनर्जी देनी होती है। अगर आप लोग चार इलेक्ट्रॉन को निकालोगे तो बहुत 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 ज्यादा एनर्जी चाहिए, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। तो दोस्तों जब इलेक्ट्रॉन को कोई डोनेट कर देता है तो प्लस फोर आ जाता है, तो कुल मिला के सी प्लस फोर भी पॉसिबल नहीं है। तो क्या कार्बन आयन बना सकता है क्या? क्या कार्बन नेगेटिव या पॉजिटिव आयन बना सकता है क्या? तो नहीं बना सकता। तो कार्बन कभी आयनिक यौगिक बनाएगा क्या? नहीं बनाएगा। कौन सा यौगिक बनाएगा? सह संयोजक यौगिक बनाएगा, कोवेलेंट बनाएगा। सर ये सह संयोजक यौगिक किसको बोलते हैं? जब इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है ना, तब आप लोग उसको बोलते हैं। क्लियर, समझ में आ गई बात को? चले आगे, चलो अब हम लोग बात करते हैं तो कार्बन क्या बनाएगा, किस प्रकार की बॉन्डिंग करेगा? कोवेलेंट बॉन्ड, सह संयोजक बंध। अब सर ये कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनाता है ये भी आप लोग समझाइए। आइए मैं आपको बताता हूं। वैसे तो हम लोगों ने केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ लिया, बट फिर भी कोई बात नहीं, मैं आप लोगों को समझा देता हूं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दोस्तों कार्बन जो है पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन। क्लियर है क्या? चले चले सर एक चैप्टर और होगा इसके बाद राजकुमार जी, जैसे कार्बन एंड इट्स कंपाउंड के बाद में दो चैप्टर है, एक तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जिसमें हम लोग आईयूपीएसी नेम वगैरह ये सारी चीजें पढ़ेंगे, एक्चुअली वो भी कार्बन एंड इट्स कंपाउंड का ही पार्ट है, लेकिन हम लोग उसको एक अलग से चैप्टर में पढ़ेंगे। और एक है केमिस्ट्री इन डेली लाइफ, दैनिक जीवन में रसायन, जहां पर हम लोग सोप, डिटर्जेंट इनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है राजकुमार यादव जी, दो क्लास होगी इसके बाद में। देखो फिर केमिस्ट्री पूरा कंप्लीट। देखो ये कार्बन है ना, इसके बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन? चार इलेक्ट्रॉन है, एक ये रहा, दो ये रहा, तीन ये रहा, चार ये रहा। दोस्तों हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक क्या होता है? एक इलेक्ट्रॉन की संख्या एक हाइड्रोजन की पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन है? एक इलेक्ट्रॉन है। हाइड्रोजन हर पहली कक्षा की कैपेसिटी कितनी होती है? दो इलेक्ट्रॉन की होती है। तो अगर इसके पास में कहीं से एक इलेक्ट्रॉन और आ गया हाइड्रोजन के पास में, तो ये क्या कर लेगा? ये स्टेबल हो जाएगा। तो दोस्तों हाइड्रोजन एक कार्बन के पास में गया, भाई मेरा एक इलेक्ट्रॉन तो तेरह मान ले, कार्बन, कार्बन तेरह एक में मेरा मान लेता हूं। वैसे कोई दूसरा हाइड्रोजन भी गया कि मेरा एक ते-, तेरह मान ले, तेरह एक इलेक्ट्रॉन मैं अपना मान लेता हूं। एक तीसरा हाइड्रोजन भी चला गया, भाई मेरा एक इलेक्ट्रॉन तो तेरह मान ले, तेरह मैं अपना मान लेता हूं। एक चौथा हाइड्रोजन भी चला गया, भाई मेरा इलेक्ट्रॉन तो तेरह मान ले, तेरह मैं मेरा मान लेता हूं। अब आप लोग बोलोगे सर इससे फायदा क्या हुआ, हाइड्रोजन को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए थे पहली कक्षा, हाइड्रोजन का काम हो गया, हाइड्रोजन के पास में दो आ गए, हाइड्रोजन का काम हो गया, हाइड्रोजन का काम हो गया। कार्बन को चाहिए थे आठ, तो एक दो तीन चार तो थे ही, और एक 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 इसके भी आ गए, तो कार्बन के भी आठ हो गए, तो दोनों का कार्य पूरा हो गया। तो जब भी इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है तो कौन सा बॉन्ड बनता है? कोवलेंट बॉन्ड बनता है, सहसंयोजक बंध बनता है। क्लियर है क्या? ध्यान आप लोग रखेंगे, कार्बन सहसंयोजक बंध बनाएगा। अब दोस्तों एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, जैसे यहाँ पर देखो प्लीज ये NCERT में आप लोगों को चार चीजें दी गई है टेबल में, ये प्लीज जरूर आप लोग ध्यान रखिए। ग्रुप डी 2022, एनटीपीसी 2021, आप लोग एएलपी कहीं पर भी देखोगे NCERT की लाइन से क्वेश्चन बनता है, तो प्लीज आप लोग यहां पर ध्यान से देखो, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो अगर हम लोग बात करें सोडियम क्लोराइड की, तो इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, बॉइलिंग पॉइंट होता है 1500 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, यानी बहुत ज्यादा होता है। जबकि इनका क्या है, बहुत कम है। देखो 290 ही एसिटिक एसिड का, क्लोरोफॉर्म का 209 ही है, इथेनॉल का 156 है, मीथेन का 90 ही है। मतलब 90 डिग्री दोगे ना तो ये मेल्ट हो जाएगा, ये 90 डिग्री केल्विन दोगे तो मेल्ट हो जाएगा, 111 केल्विन दोगे तो उबलने लग जाएगा, गैस बन जाएगा। ठीक है, तो आप लोग देख रहे हो काफी कम है ये। ठीक है, चलिए चलो आ जाओ। अब हम लोग बात करते हैं कार्बन की वैलेंसी यानी संयोजकता। आप लोगों को पता है कार्बन के बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन है, तो ये चार जगह से किसी को जोड़ सकता है ना। जैसे एक हाइड्रोजन आया वो यहां से जुड़ गया, दूसरा हाइड्रोजन यहां से जुड़ गया, तीसरा यहां से, चौथा यहां से, या कोई और भी जुड़ना चाहे तो चार तरफ से जुड़ सकता है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए कार्बन की वैलेंसी संयोजकता, आप लोग क्या बोलोगे? चार होती है। क्लियर है क्या? क्या होती है? चार होती है, इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं टेट्रावेलेंट, यानी चतुसंयोजी, इसकी संयोजकता क्या है? चार है। ठीक है, आगे हम लोग बात करते हैं अब कार्बन के इंपॉर्टेंट कंपाउंड यौगिक की हम लोग बात करते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मीथेन। आप लोग बोलोगे सर मीथेन में ऐसा स्पेशल क्या है, इससे क्वेश्चन पूछता है कि बिल्कुल। मीथेन का फॉर्मूला क्या है? सी एच फोर। दोस्तों क्या आप लोग जानते हो नेचुरल गैस यानी संपीड़ित गैस किसे बोलते हैं? बताओ, जानते हो क्या? Sorry, I am really sorry, प्राकृतिक गैस किसको बोलते हैं, क्या आप लोग जानते हो क्या? कौन कौन जानता है बताओ? अरे कौन कौन जानता है बताओ, कौन कौन जानता है? तो आप लोग बोलोगे सर जो नेचुरल गैस है ना वो एक फ्यूल है, एक ईंधन है। फ्यूल आप लोग किसको बोलते हो? जिसे जलाने से, जिसे जलाने से, जिसे जलाने से एनर्जी मिलती है, जिसे जलाने से एनर्जी मिलती है। जैसे कोयले को जलाओगे एनर्जी मिलती है तो फ्यूल बोल दो, पेट्रोल जब जलता है तो एनर्जी मिलती है तो उसको भी फ्यूल बोल दो। बहुत बढ़िया दोस्तों, नेचुरल का मतलब क्या है? जो नेचुरली मिलती है। जैसे पता है रशिया में सबसे ज्यादा आप लोगों का पाया जाता है, इराक ईरान उस साइड मिलती है, इसलिए तो वो देश बेचते हैं क्योंकि ये एक पेट्रोल के जैसा ही तो एक फ्यूल ही तो है, ईंधन ही तो है। ठीक है दोस्तों, एक्चुअली में नेचुरल गैस को थोड़ा और कंप्रेस करके, संपीड़ित करके हाई प्रेशर में इसको और बेटर फ्यूल बनाया जाता है। तो ये जो नई गैस बनती है इसको बोलते हैं C N G, compress natural gas. आप लोगों को पता है सी एन जी का यूज कई जगह होता है, इवन गाड़ियां चलाने में भी इसका यूज होता है। क्लियर है क्या? तो अगर आप लोगों से पूछा जाए C N G compress natural gas जो होती है ना, दोस्तों इसमें कौन सी गैस सबसे ज्यादा होती है? दोस्तों इसमें मीथेन गैस सबसे ज्यादा होती है, C H four, methane gas सबसे ज्यादा होती है। एक होती है दोस्तों LPG gas, liquefied petroleum gas, जो हमारे घरों में होती है। अगर इसमें पूछे इसमें कौन सी गैस ज्यादा होती है, तो आप लोग बोलेंगे सर इसमें प्रोपेन और ब्यूटेन जो होती है ना, ये ज्यादा होती है। समझ में आ गई बात को? चलिए आगे। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए सीएनजी में कौन सी गैस सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, आप लोग बोलोगे सी एच फोर यानी मीथेन पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, एक चीज मैं और बता दूं फिर से, ये सी एच फोर में बॉन्डिंग कैसे हुई है दोस्तों? कार्बन के बाह्यतम कोश में क्या थे? चार इलेक्ट्रॉन थे, एक दो तीन, सॉरी तीन चार। हाइड्रोजन के बाह्यतम कोश में था एक इलेक्ट्रॉन, तो हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, ऐसे चार हाइड्रोजन आए, तो हाइड्रोजन ने बोला भाई मेरा एक इलेक्ट्रॉन तेरा मान ले, तेरा एक इलेक्ट्रॉन मैं अपना मानता हूँ। हाइड्रोजन के दो पूरे हो गए, इसके दो हो गए, इसके दो हो गए, इसके दो हो गए, इसके पूरे आठ पूरे हो गए। ठीक है, आ जाओ दोस्तों, नेक्स्ट हम लोग इंपॉर्टेंट कंपाउंड यौगिक की बात करते हैं जो जिसमें कार्बन पाया जाता है, वो है कार्बन डाइऑक्साइड। सर क्या इंपॉर्टेंट है ये? दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड गैस का यूज बहुत जगह होता है, हमारे एटमॉस्फेयर में पाई जाती है। दोस्तों जब हम लोग सांस छोड़ते हैं ना, तब कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। प्लांट इस कार्बन डाइऑक्साइड से ही क्या बनाते हैं? अपना भोजन बनाते हैं। सर एनवायरनमेंट भी होगा? बिल्कुल होगा। ठीक है, क्लियर? ठीक है, आ जाओ बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड में। सर ये कार्बन और ऑक्सीजन जुड़े कैसे, सर मुझे ये बताओ। हालांकि हम लोग केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ चुके हैं, बट फिर भी मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, कार्बन के बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार होते हैं। तो ये एक, सॉरी ऐसे बनाता हूं मैं, कार्बन के बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक दो तीन चार, ये आपको पता है। ऑक्सीजन की बात करें, इसका परमाणु क्रमांक होता है आठ। पहली कक्षा में दोस्तों दो इलेक्ट्रॉन, दूसरी कक्षा में छह इलेक्ट्रॉन। तो ऑक्सीजन के बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन? छह इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार पांच छह। समझ गए बात को? समझ गए दोस्तों? क्या इसके बाह्यतम कोश में आठ इलेक्ट्रॉन है क्या? नहीं है। तो अगर कैसे भी इसके पास में आठ इलेक्ट्रॉन आ जाए तो स्टेबल हो जाएगा, यानी एक ऑक्सीजन को एटम को कितने चाहिए? दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो एक्चुअली में एक ऑक्सीजन का एटम है जिसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है? दो इलेक्ट्रॉन है। उसने कार्बन से बात करी, भाई मेरे दो इलेक्ट्रॉन तो तेरे मान ले, तेरे दो इलेक्ट्रॉन मैं अपने मान लेता हूं। ऐसे ही कोई दूसरा ऑक्सीजन का एटम था, वो भी इसके पास में आया, भाई मेरे पास में दो इलेक्ट्रॉन है, मेरे दो इलेक्ट्रॉन तो तेरे मान ले, तेरे दो इलेक्ट्रॉन मैं अपने मान लेता हूं। ऐसा करने पर हुआ क्या, ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन और चाहिए थे तो कार्बन के दो इलेक्ट्रॉन इसने अपने मान लिए, तो इसका काम हो गया, इसका लेकर भी काम हो गया। कार्बन को क्या चाहिए थे, चार इलेक्ट्रॉन चाहिए थे, तो चार तो थे ही, चार और चाहिए थे, तो ये, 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 सॉरी, ये, ये, ये इसका भी हो गया पूरा। तो आप लोग देख पा रहे हो यहां पर भी इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग यानी साझेदारी हुई है। सर मैंने आज ही कोर्स लिया, कितना हो गया पहले दोस्तों, सब पूरा हो गया, क्लियर है क्या? ये आप लोगों का जो भी हो चुका वो आपको मिल जाएगा। ये केमिस्ट्री का आपका थर्ड लास्ट है, इसके बाद में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ेंगे, फिर डेली लाइफ केमिस्ट्री हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए, कभी एग्जाम में पूछा जाए कि कार्बन डाइऑक्साइड में बॉन्डिंग कैसे होती है, तो आप लोग बोलोगे कार्बन इन दो ऑक्सीजन से जुड़ा होता है डबल बॉन्ड से, ठीक है क्या, है ना। आपकी जानकारी के लिए और बता दूं, जब आप लोग कार्बन को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में गर्म करोगे ना, तब आप लोगों को कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलती है, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं दोस्तों कार्बन के एलोट्रॉप यानी कार्बन के अपर रूप। सर ये अपर रूप क्या होती है बताइए, ठीक है, ठीक है। अपर रूप क्या होता है देखो दोस्तों समझो, जैसे सब मुझे कमेंट करके बताइए आपकी फैमिली में कितने लोग हैं, तीन है, चार है, पांच है, छह है, सात है, किसी की जॉइंट फैमिली है तो हो सकता है बारह बारह तेरह तेरह मेंबर हो। जल्दी से कमेंट करके बताइए आप जिस घर में रहते हैं, आप जो परिवार आपका जो बेहद खुशहाल परिवार है उसमें कितने मेंबर है, जल्दी कमेंट करके बताइए। किसी के में चार हो सकते हैं, जैसे मेरी ज्वाइंट फैमिली तो हमारी बड़ी फैमिली तेरह चौदह मेंबर है हम लोग, है ना। तो आप मुझे बताइए कमेंट करके आपकी फैमिली में कितने लोग रहते हैं ना, सब बच्चे वगैरह सब मिला के जल्दी बताइए। एक लड़का पूछ रहा है सर पीडीएफ कैसे प्रिंट होगा। देखो ये क्वेश्चन है, ये डाउट है आपके। देखो पीडीएफ प्रिंट कैसे कराते हैं, पीडीएफ है आपके कंप्यूटर वालों को जाके बोल दो प्रिंट निकाल दे इसका, वरना आपके मोबाइल में है ही। सर पीडीएफ प्रिंट कैसे होता है, कैसे कैसे क्वेश्चन पूछते हो। कमेंट आ रहे हैं यहाँ पर पांच मेंबर, चार मेंबर, दस मेंबर, पांच मेंबर, ठीक है। प्रभात कुमार जी बोल रहे हैं ट्वेंटी सेवन, सिक्स, आठ लोग, छह, ठीक है। तो देखो दोस्तों किसी के पांच मेंबर है, किसी के आठ है, किसी के दस है, किसी के चार है, किसी के तीन है, किसी के क्या है, लेकिन है तो फैमिली ही, रहते तो उसमें इंसान ही है ना। तो ऐसा तो है नहीं कि जैसे मैं बोल रहा हूँ भैया मेरी फैमिली में पांच लोग हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि मैंने घर की कुर्सी टेबल को गिन लिया, घर के टीवी एलईडी को गिन लिया, नहीं, इंसानों को ही गिना है ना। सिमिलरली क्या होता है दोस्तों, कार्बन जो होता है ना वो आपके अलग-अलग रूप में पाया जाता है।
किसी में कार्बन परमाणु अलग प्रकार से जुड़ते हैं, किसी में अलग प्रकार से। तो दोस्तों ये जो अलग-अलग अरेंजमेंट है ना, बने हुए सारे केवल कार्बन के एटम से ही हैं, लेकिन दोस्तों इनके अरेंजमेंट अलग-अलग है। जैसे मैं आप लोगों को बताऊं, है ना, ग्रेफाइट में कार्बन के एटम्स आपस में तीन लेयर में पाए जाते हैं। जैसे अगर आपको नहीं दिख रहा कोई बात नहीं, एक लेयर में कुछ एटम है, फिर दूसरे में, फिर तीसरे में। डाई फुलरीन में देखोगे कार्बन के एटम आपस में कुछ इस प्रकार से जुड़े हुए हैं कि फुटबॉल जैसा नजर आ रहा है। डायमंड में कार्बन के एटम अलग प्रकार से जुड़े हुए हैं। तो दोस्तों कार्बन के एलोट्रोप किसको बोलोगे? कार्बन के एलोट्रोप बेसिकली कार्बन के परमाणु की विभिन्न विभिन्न संरचना है। तो इनको नाम अलग-अलग क्यों दिया गया है? क्योंकि स्ट्रक्चर अलग-अलग है यार। यहां पर अलग प्रकार से जुड़े हुए हैं, यहां पर अलग प्रकार से जुड़े हुए हैं। जैसे ऑक्सीजन की बात करूं, ऑक्सीजन के एटम अलग-अलग रूप में पाए जाते हैं। O2 के रूप में आपको मिल जाएंगे, O3 के रूप में मिल जाएंगे। तो इसको मैं ऑक्सीजन के एलोट्रोप बोलूंगा, ऑक्सीजन के अपररूप बोलूंगा इन दोनों को, ठीक है। जैसे आप लोग ग्रेफाइट, डायमंड, फुलरीन को कार्बन के एटम, अ, अपरूप बोल रहे हैं। अब देखो इन तीनों में आप लोग देखिए, फुलरीन में कार्बन के एटम्स का अरेंजमेंट अलग प्रकार से है, डायमंड हीरे में कार्बन के एटम्स अलग प्रकार से अरेंज होते हैं, दोस्तों ग्रेफाइट में कार्बन के एटम अलग प्रकार से अरेंज होते हैं। दोस्तों बस एक छोटा सा क्वेश्चन मैं यहां पर बता रहा हूं, अगर आप लोगों को पूछा जाए ग्रेफाइट में ये जो एक लेयर है जिसमें कार्बन के एटम है, ये दूसरे लेयर है जिसमें कार्बन के एटम्स है, एक लेयर के कार्बन के एटम दूसरे लेयर के कार्बन के एटम्स किस बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, इस बॉन्ड का नाम बताइए। तो इस बॉन्ड का नाम है वॉन्डर वॉल बॉन्ड, यानी वॉन्डर वॉल बंध, ठीक है। चलिए आगे आ जाओ। अब दोस्तों कार्बन के अपरूप जो है ना, हम लोगों को लगता है तीन ही है, ग्रेफाइट, डायमंड, फुलरीन, और भी होते हैं। फिर सर और होते हैं तो ये तीन ही क्यों आते हैं? आपके मन में क्वेश्चन आ रहा है नहीं आ रहा? बताओ कि सर बहुत होते तो हमने तो जहां पर भी पढ़ा है तीन ही पढ़ाए जाते हैं, ऐसा क्यों? अभी बताता हूं। देखो जैसे मान लीजिए आपने बोला कि चार मेंबर हैं, कि सर मेरे पापा, मम्मी और मान लो हम दो भाई है, दो बहन है, जो भी हो, है ना, या एक भाई एक बहन जो भी है। मैं गया आपके घर में, एक एक्स्ट्रा आंटी को देखा कभी, मतलब पांच है, बोले नहीं सर चार ही मेंबर है। मतलब हो सकता है मेरी आंखों को धोखा हो गया, कभी वापस गया, फिर चार पांच दिन बाद आपके घर पे आया, वापस कोई एक लेडीज एक्स्ट्रा बैठी हुई नजर आई, तो आपने बोला कि अरे सर ये तो मेरी बुआ है, कभी आ जाती है ना, फ्रिक्वेंटली आती रहती है मिलने हम फैमिली वालों से। तो एक्चुअली में मेंबर चार ही है, बट वो पांच वाला भी कभी आ जाता है, कभी नहीं, कभी ये। तो दोस्तों इसी प्रकार एलोट्रोप अपर रूप में भी कार्बन के एटम्स कई पर ही होता है, फिक्स स्ट्रक्चर होता है, कुछ चेंज नहीं होता, उसको बोलते हैं क्रिस्टलाइन फॉर्म। जैसे डायमंड, ग्रेफाइट, ये जो आप लोगों का फुलरीन है जिसको बकमिंस्टर फुलरीन भी बोलते हैं, यहाँ पर कार्बन के एटम्स का अरेंजमेंट है ना फिक्स है, एक स्ट्रक्चर फिक्स है, बार बार चेंज नहीं होता। जबकि यहाँ पर एमॉर्फस, अ, फॉर्म किसको बोलते हैं, जहां पर पाए तो कार्बन के एटम ही पाए जा रहे हैं लेकिन उनका स्ट्रक्चर फिक्स नहीं, कभी कैसे कभी कैसे कभी कैसे कभी कैसे।
जैसे कोयला, स्ट्रक्चर अलग अलग चेंज हो, हो सकता है, कोक, चारकोल। क्लियर है? ये सारी चीजें मैंने आपको बताई है। सर जी आप कहाँ से लाइव हो? भैया जयपुर से लाइव है, स्टूडियो से। एग्जाम में ये नहीं आएगा नीरज सर कहाँ से लाइव है, एग्जाम में ये चीज आएगी, ये पढ़ो। तो दोस्तों कार्बन के अपरूप ये आप लोग देख पा रहे हो, डायमंड, ग्रेफाइट, लेकिन इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो क्या पूछे जाते हैं, आइए दोस्तों हम लोग इसको देखते हैं। देखो आ जाओ, इन दोनों में आप लोगों का पूछा जाता है, बहुत ज्यादा डिफरेंस है, इसलिए इन दोनों से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों क्या, दोस्तों आपको मैं बताऊं, डायमंड जो है ना वो सबसे ज्यादा कठोर पदार्थ है। आप लोगों को लगता है भैया लोहा सबसे कठोर है, सीमेंट सबसे कठोर है, जमने के बाद में नहीं, नेचुरली मिल पाया जाने वाला, नेचुरली, आर्टिफिशियल तो आप लोग कुछ बना सकते हो कि देखो सर मैंने इससे भी कठोर बना दिया। नेचुरली जितने भी पदार्थ पाए जाते हैं उसमें सबसे हार्ड है, सबसे कठोर क्या है, डायमंड है। पहली बात क्लियर है, क्लियर है। ग्रेफाइट की बात करें तो दोस्तों ये इतना हार्ड नहीं होता, काफी सॉफ्ट होता है और ग्रीजी टू टच है ना, टच करने में थोड़ा चिकना सा लगता है आप लोगों को। ठीक है सर, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। और बताओ, और बताओ सर, आ जाओ। दोस्तों डायमंड जो है ना, हीरा, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जैसे हम लोग बात करें लोहे, लोहे की, लोहे को जब आप लोग गर्म करोगे यहां से तो ये किनारा गर्म हो जाएगा, मतलब इसको हीट दोगे तो थोड़ी देर बाद में देखोगे ये वाला किनारा भी गर्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हीट यहां से यहां पर चल गई। तो हम लोग बोलेंगे ये एक अच्छा कंडक्टर है हीट का, हीट को यहां से यहां पर पहुंचा दिया तो अच्छा कंडक्टर हुआ। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये जो डायमंड है ना, ये कार्बन का बना हुआ है जो कि अधातु है, जबकि अधातु अच्छे कंडक्टर नहीं होते। लेकिन दोस्तों डायमंड जो है ना वो क्या है, गुड कंडक्टर है हीट का, बहुत अच्छा कंडक्टर है। गुड छोड़ो दोस्तों, बेस्ट कंडक्टर है, बेस्ट। इसकी थर्मल कंडक्टिविटी 2300 वाट पर मीटर केल्विन होती है, सबसे ज्यादा होती है, बेस्ट कंडक्टर है हीट का। हाँ, इसमें से करंट फ्लो नहीं हो सकती, तो करंट का बैड कंडक्टर बोल दो आप लोग। ग्रेफाइट की बात करें तो इससे हीट भी अच्छे से फ्लो हो जाती है, करंट भी हो जाती है, तो ग्रेफाइट जो अच्छा कंडक्टर है हीट का और इलेक्ट्रिसिटी दोनों का। ठीक है, क्लियर विकास जी, कल होगी। चलो नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं डायमंड की। दोस्तों डायमंड का जो स्ट्रक्चर होता है वो ऑक्टाहेड्रल होता है, अष्टफलकीय होता है। जैसे आप लोग इसको बोलते हैं, जैसे मान लो, जैसे ये हो गया चतुष्फलकीय, जिसके चार फलक होते हैं, तो इसका स्ट्रक्चर देखोगे इसके आठ फलक होते हैं, तो अष्टफलकीय। ग्रेफाइट की बात करोगे तो इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो कैसा होता है, हेक्सागोनल, षटफलकीय, षटकोणीय होता है। ठीक है, कार्बन के अपरूप में कुछ मैं जैसे फुलरीन की बात करें, इसमें इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं मैं दोस्तों। ये आप लोगों का पहला जो फुलरीन पाया गया था वो 60 कार्बन के एटम वाला आप लोगों को मिला था। क्लियर है क्या? कार्बन के एटम्स इस प्रकार से अरेंज थे जिसमें आप लोगों को फुटबॉल जैसा नजर आ रहा था। दोस्तों एक्चुअली में ये आप लोगों को एक डोम की जैसा नजर आ रहा था।
जैसे डोम बनते हैं ना, आप लोगों ने देखा होगा नेट पे है ना, गुंबद जिसे बोलते हैं। तो यूएस के एक आर्किटेक्ट थे जिनका नाम था बकमिंस्टर फुलर, तो उन्होंने वो डोम बनाया था, गुंबद बनाया था, तो उस गुंबद के जैसा ही ये शेप दिख रहा था, तो इसलिए हम लोग इसका नाम क्या रख दिया, फुलरीन रख दिया। क्लियर है? आ जाओ। अब दोस्तों बात करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कार्बन क्या होता है, टेट्रावेलेंसी होती है, बहुत ज्यादा ये बॉन्ड बनाता है। तो कार्बन देखो आप लोगों को कहीं पर दिखेगा इस प्रकार से चेन बनाएगा, बिल्कुल ये देखो, पहले तो लीनियर चेन, कहीं पर ब्रांच देखोगे भी पड़ेंगे, कहीं पर ऐसे कुछ निकल रहे हैं, कहीं पर ऐसे रिंग चेन देखोगे। जैसे बात करें बेंजीन में देखोगे ना, सी सिक्स एच सिक्स इसका फॉर्मूला होता है, इसमें कार्बन कार्बन ऐसे जुड़ जुड़ के रिंग बनाते हैं पूरा का पूरा। क्लियर है क्या? ठीक है दोस्तों, अभी मैं आप लोगों को ये कुछ भी नहीं पढ़ा रहा, ये हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। एक्चुअली में आपके NCERT में एक ही में सब कुछ दिया हुआ है, लेकिन काफी बड़ा हो जाएगा, कंफ्यूजन हो जाएगा। तो यहां तक आपका कार्बन एंड इट्स कंपाउंड पूरा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट पार्ट सैचुरेटेड यानी संतृप्त, असंतृप्त, आईयूपीएसी नाम, ये सारे हम लोग पढ़ेंगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री यानी कार्बनिक रसायन में। समझ में आ गई बात को? शिवजी जी अलग से बैच लाएंगे तब बता देंगे, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग इतना रखते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। और प्लीज अच्छे से आप लोग पढ़िए, रिवाइज करिए और सारी टेंशन हम पे छोड़ दीजिए। तो जो नेक्स्ट चैप्टर होगा वो होगा अपना ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर। और ये जो अपनी जो नेक्स्ट क्लास होगी वो होगी ट्यूसडे, ट्यूसडे को होगी शाम को चार बजे, ठीक है। Thank you.